जय हिंद दोस्तों, आप सभी एक्स सर्विसमैन भाइयों का आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में स्वागत है। आपके लिए मैं लेकर आ चुका हूं एक नई वीडियो जिसमें मैं आपके लिए बहुत सारी वैकेंसीज के बारे में बताऊंगा जो कि सीमा सुरक्षा बल यानी कि BSF की तरफ से निकाली गई हैं। तो दोस्तों ये है BSF की Official Website और आप देख सकते हैं ASI यानी कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर और हेड कांस्टेबल की जो है वो वैकेंसीज निकाली गई हैं in central armed police force और वारंट ऑफिसर, पर्सनल असिस्टेंट और हवलदार क्लर्क की वैकेंसीज निकाली गई हैं दोस्तों ASSAM RIFLE में। तो यहीं से आप इसमें अप्लाई भी कर सकते हैं। अप्लाई करना कि मैं आपको प्रोसेस बाद में बताऊंगा। यहाँ से आज मैं आपको बताने वाला हूँ इन वैकेंसीज की पूरी डिटेल कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। आपके लिए पूरी ए टू जेड डिटेल इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पर लास्ट डेट और स्टार्टिंग डेट की, ठीक है। तो 9 जून 2024 से आपकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशंस हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी जो लास्ट डेट होगी दोस्तों वो होगी 8 जुलाई 2024, यानी कि आ-, यानी कि 9 जून से 8 जुलाई के बीच में आप इन पोस्ट में अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। चलिए तो दोस्तों आपका जो प्रोसेस होगा वो इस प्रकार होगा। सबसे पहले आपका होगा दोस्तों पीएसटी, उसके बाद में आपकी होगी पीईटी, उसके बाद में होगी सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, उसके बाद में स्किल टेस्ट, फिर document verification and medical examination, ठीक है। इस प्रकार से आपके टेस्ट होंगे, जो आपकी भर्ती की प्रक्रिया है वो चलेगी। उसके बाद में दोस्तों आप BSF की Official Website जो कि यहाँ पर दी गई है दोस्तों, यहाँ पे लॉगिन करके आप जो है दोस्तों वो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों जो पीईटी है, और मैं आपके लिए इसके बारे में बाद में बताऊंगा कि एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पर जो है वो पीईटी वगैरह कुछ नहीं है, तो उसका मैं आपको इस नोटिफिकेशन में कहाँ जिक्र किया गया है वो भी दिखाऊंगा। पे स्केल दोस्तों आपका होगा एज पर सेवेंथ सीपीसी, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के लिए होगा और वारंट, वारंट ऑफिसर के लिए होगा दोस्तों पे लेवल 5, और हेड कांस्टेबल और हवलदार क्लर्क के लिए होगा पे लेवल 4, जो कि 25,500 से 81,100 रुपये तक है। ओके, चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अभी हम बात कर लेते हैं वैकेंसीज के बारे में। तो दोस्तों जो वारंट ऑफिसर और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की वैकेंसीज हैं उनकी डिटेल यहाँ पर दी गई है, आप देख सकते हैं ये वाली जो टेबल है। BSF में दोस्तों मेल और फीमेल के लिए टोटल 17 वैकेंसीज हैं, जन-, जनरल के लिए 2, ईडब्ल्यूएस को 2, एससी को 2 और एसटी के लिए 11। इसी प्रकार दोस्तों CRPF मेल और फीमेल, CRPF में दोस्तों टोटल 21 वैकेंसीज हैं, ITBP में दोस्तों 56 वैकेंसीज हैं, आई-, CISF में 146 और SSB में ओनली 3 वैकेंसीज हैं, ठीक है। तो ये तो होगी दोस्तों हमारे असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की बात। अब हम हवलदार क्लर्क और हेड कांस्टेबल की बात कर लेते हैं।
तो ये जो टेबल है दोस्तों, इसमें हवलदार क्लर्क और हेड कांस्टेबल की वैकेंसीज के बारे में बताया गया है। तो दोस्तों BSF में टोटल 302 वैकेंसीज हैं। उसके बाद में CRPF में दोस्तों दो सौ बयासी वैकेंसीज हैं, ITBP में एक सौ तिरसठ वैकेंसीज हैं और CISF में चार सौ छियानवे, SSB में पाँच और ASSAM RIFLE में थर्टी फाइव वैकेंसीज हैं। ओके, चलिए ये होगी दोस्तों वैकेंसीज की बात। अब हम कर लेते हैं कि इन वैकेंसीज में, क्योंकि आप देख सकते हैं ESM का कहीं पर भी जिक्र नहीं है, तो दोस्तों सिंपल सी लाइन यहाँ पर एक दी गई है कि ये जो ऊपर वैकेंसीज हैं सभी पोस्ट के लिए, ठीक है, चाहे वो हवलदार क्लर्क हो, चाहे वो हेड कांस्टेबल हो, ASI हो या फिर वारंट ऑफिसर हो, इनमें दोस्तों टेन परसेंट वैकेंसीज जो हैं वो एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्व रखी गई हैं। ठीक है, चलिए अब चलते हैं दोस्तों हम आगे की तरफ और आपके लिए बताने वाले हैं। अभी हम पैरा सेवन में चलेंगे दोस्तों, जो कि ESM से संबंधित है। यहाँ पर एज लिमिट, ठीक है, तो एज लिमिट के मेरे पास में बहुत सारे कमेंट्स आते हैं दोस्तों कि ज़्यादातर एक्स सर्विसमैन पूछते हैं कि हम एज के लिए अपनी कैसे काउंट करेंगे। तो दोस्तों मैं आपको सिंपल सा फॉर्मूला बता देता हूँ। एक अगस्त 2024 के लिए आपकी जो एज है वो 18 से 25 साल के बीच में होनी चाहिए। अब इसमें आप बोलेंगे कि हम तो एक्स सर्विसमैन हैं, हमारी एज तो 30 से 35 40 साल तक है, तो उसमें आपको क्या करना है, जितनी भी आपकी सर्विस है इंडियन army, air force या फिर navy में, उसमें थ्री इयर्स थ्री इयर्स प्लस करके आप जो है वो अपनी एक्चुअल एज में से घटा दीजिए, फिर आपकी जो एज है वो 25 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ठीक है, इसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो भी बनाऊंगा बोर्ड पे आपको अच्छे से समझा के, जिसमें आपके लिए ये जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। चलिए अभी बात कर लेते हैं दोस्तों एज लिमिट की, जो मैंने आपको पहले ही बता चुका है, यहाँ पर दी हुई भी है, आप इसको भी पढ़ सकते हैं कि तीन साल three years after deduction of military service. ठीक है, तो आपकी जो एक्चुअल एज है दोस्तों ऑन द क्लोजिंग डेट पे आपको मैं बता चुका हूँ कि तीन साल आपकी एक्चुअल सर्विस में प्लस करके आपकी एज अट्ठाईस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है दोस्तों, अगर आप इस समय इंडियन army, air force या फिर navy में सर्विस कर रहे हैं और इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो दोस्तों आपके लिए क्या है, एक एक्स सर्विसमैन के लिए, एक्स सर्विसमैन का कोटा लेने के लिए दोस्तों 8 जुलाई 2024 से एक साल के अंदर आपके लिए जो है वो अपना रिटायरमेंट आना पड़ेगा, तभी आप इस वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ये सर्टिफिकेट दे सकते हैं कि मैं एक साल के अंदर रिटायर हो जाऊंगा तो आप इन वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों आती है हमारी एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन के लिए दोस्तों यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि अगर आपके पास में आप टेंथ हैं, वैसे तो इसमें मिनिमम ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन मांगा गया है, लेकिन अगर आप टेंथ क्लास हैं और आपके पास में इंडियन army स्पेशल सर्टिफिकेट है, ठीक है, तो आप इन भर्ती के लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। आपके लिए कोई एजुकेशन क्वालिफिकेशन नहीं मांगी जाएगी क्योंकि आपके पास में अगर इंडियन army का जो है वो ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट है तो, ठीक है। उसके बाद में ये काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, तो हम चलते हैं अभी आगे यहाँ पर। तो दोस्तों आपकी जो फीस है नॉर्मल कैंडिडेट्स की सौ रुपये है, लेकिन अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आपके लिए जो है वो कोई भी फीस यहाँ पर देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपकी फ़ीस है एग्जेम्प्टेड, तो आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी online apply करते समय किसी को नहीं देना है। ये दोस्तों एग्जामिनेशन सेंटर्स दिए गए हैं। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं आपके स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, यानी कि आपके जो सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा। फर्स्ट फेज में आपका पीएसटी और पीईटी होगा, सेकंड फेज में आपका सीबीटी होगा और थर्ड फेज में आपका skill test, document verification and medical examination होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपकी हाइट और वेट दिया गया है, ये एक्स सर्विसमैन के लिए लागू है, लेकिन आप अगर एक्स सर्विसमैन है तो इतना तो आपका होगा ही, आप इसको चेक कर लेना। अब चलते हैं दोस्तों हम, आप देखेंगे पंद्रह पॉइंट वन, ठीक है, सॉरी चौदह पॉइंट टू में भी यहाँ पर कुछ दिया गया है, चौदह पॉइंट टू पॉइंट एट, हाँ। तो यहाँ पर दोस्तों साफ साफ लिखा हुआ है कि ex serviceman applying for the post are not required to undergo PET. तो एक्स सर्विसमैन के लिए दोस्तों पीईटी यहाँ पर एग्जेम्प्टेड है, आपको केवल पीएसटी करना है जिसमें आपका हाइट और वेट और चेस्ट नापा जाएगा। उसके बाद में आपको पीईटी के लिए आप एग्जेम्प्टेड हैं, ठीक है। ये है दोस्तों आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। तो इसमें आपके हिंदी इंग्लिश में से एक लैंग्वेज आपको ऑप्शनल है, general intelligence, numerical aptitude, clerical aptitude, computer based computer knowledge. इसके सबके बीस बीस मार्क्स के बीस बीस क्वेश्चन होंगे, इसके लिए आपको टाइम दिया जाएगा दोस्तों एक घंटा चालीस मिनट का। तो ये हो गया आपकी सीबीटी की बात, और नीचे आपका सिलेबस भी दिया गया है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो दोस्तों पसंद आई होगी। सिलेबस के लिए आप इस नोटिफिकेशन को जो है मेरे Telegram channel ShivaOnlineClasses से डाउनलोड कर सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी वीडियो के इसी भर्ती के ऊपर एक नई वीडियो आएगी, इसमें मैं आपके लिए online apply कैसे करना है वो बताऊंगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो अपने सभी एक्स सर्विसमैन भाइयों के साथ में इस वीडियो को शेयर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।